Hello Friends, Welcome once again to Health Made Easy Friends, आपने अपनी फैमिली में या अपने नेबर्स में या अपने आसपास अक्सर ऐसे बच्चे देखे होंगे जो कि हमेशा कुछ न कुछ शरावत करते ही रहते हैं प्यार से लोग इस तरह के बच्चों को शरारती या चंचल कहकर भी इनको अक्सर इग्नोर कर दिया करते हैं पर कुछ बच्चे थोड़ी एज बढ़ने के साथ साथ भी इस तरह की शरारते करते ही रहते हैं और वे पांच से दस मिनट भी एक जगह टिकर नहीं बैठ सकते हैं हर पांच मिनट में अपना खेलने वाला गेम चेंज करते हैं और स्टडीज में भी अगर आप नोटिस करेंगे तो वो दस मिनट एक सबजेक्ट का ओमवर करेंगे दस मिनट बाद दूसरे सबजेक्ट को पकड़ लेंगे पहले कहेंगे कि हिंदी का नहीं मैट्स का ओमवर करना है फिर मैट्स नहीं साइंस पर आ जाएंगे और वे अपनी स्टडीज में भी कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाते हैं और स्कूल में भी उनका परफॉर्मेंस पूर ही रहता है क्योंकि वे वहाँ पर भी क्लास में कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाते हैं इस तरह के बच्चों को हाइपर एक्टिव चाइल कहा जाता है तो फ्रेंड्स अगर आपकी फैमली में भी किसी बच्चे में आप ये लक्षान या इस तरह की करेक्टरस्टिक्स देखते हैं तो आप इस वीडियो को लाज तक जरूर देखें फ्रेंड्स हाइपर एक ब्रॉड टर्म है और इसके अंदर अलग-लग तरह की प्रॉब्लम्स हाती है जैसे की AD जिसे की attention deficit कहते हैं इसके अलबा दूसरी प्रॉब्लम ADH इसमें attention deficit तो होता ही है साथ में बच्चे में hyper activity भी होती है इसके अलबा इसका next level जिसे की ADHD भी कहा जाता है जिसे attention deficit hyper activity disorder कहते हैं क्योंकि इस condition में बच्चे की जो शरारते हैं या बच्चे की mood के changes हैं वो uncontrolled हो जाते हैं और कोशिश करने के बाद भी बच्चा इसको control नहीं कर पाता है और studies में भी उसकी performance पूर ही रहती है क्योंकि उसमें concentration की कमी पाई जाती है So friends आज की इस वीडियो में मैं आपको hyper active children को control करने के लिए कुछ बहुत ही effective acupressure points के बारे में बताने जा रहा हूँ ये acupressure points सभी stages जैसे की AD, ADH और ADHD में effective हैं और बच्चे के mind को relax करने और उसकी concentration को improve करने में बहुत ही helpful है तो आईए शुरू करते हैं पहला acupressure point हमारी दोनों eyebrows के बीच में center में nose की तरफ जब हम चलते हैं तो हलका सा depression या हलका सा जुकाब नाक शुरू होने से पहले जैसा की picture में दिखाया गया है यहां पर होता है आपको जिर्व इतना करना है कि बच्चा जब सो जाए तो उसके बाद में अराम से धीरे से उंगली से इस point को 10 सेकिंड से लेके 20 सेकिंड तक हलका हलका धीरे से दबा के रखना है और फिर उसके बाद में छोड़ देना है इस point को दिन में 2-3 बार अगर आप दबाते हैं तो बहुत अच्छा रहता है दूसरा और अगला point है हमारी कौहनी या elbow पर जहां पर outer side की तरफ जैसा की वीडियो में दिखाया गया है यह point पाया जाता है यहां पर भी इस point को आपको 10 second से 20 second तक हलका हलका दबा के रखना है और उसके बाद में इसको release कर देना है तीसरा एक्यू प्रेशर point हमारी wrist पर अंदर की तरफ यानि की पामर साइड में wrist से 3 उंगली चोड़ कर 4 arm पर जैसा की वीडियो में दिखाया गया है यहां पर situated होता है इस point को भी आपको दीरे दीरे सिर्फ 10 से 20 second तक अराम से दबा कर रखना है और उसके बाद में दीरे दीरे छोड़ देना है आप इन सभी points को दिन में 2 से 3 बार जरूर दबाएं और आप देखेंगे कि कुछ दिनों तक जब आप लगातार इन points को दबाएंगे तो यह points बच्चे को settle करते हैं उसको calm down करते हैं साथ ही उसकी concentration को भी improve करने में काफी help करते हैं और लगातार लंबे समय तक इन points को practice करने पर बच्चे की इस problem से काफी हद तक चुटकारा भी पाया जा सकता है तो friends यह तो था आज का health update अगर आज का वीडियो अच्छा लगा होते हैं इसे जरूर लाइक करें अपने friends के साथ भी share करें क्योंकि इस तरह के बच्चे आजकल काफी देखने में आते हैं साथ ही हमारे चैनल को subscribe करना बिलकुल न भूले और bell बटन को जरूर प्रेस करें thanks for watching this video झाल